नमस्कार, आज हम फिर एक बहुत ही मजेदार चैप्टर प्रायिकता लेकर के आपके सामने हैं और इस अध्याय के बारे में आप कक्षा 10 में भी बहुत अच्छी तरह से पढ़ चुके होंगे, लेकिन 12वीं क्लास में जब ये पाठ खत्म होगा तो आप क्या-क्या जान पाएंगे, आइए देखते हैं। पाठ के अंत में आप जान पाएंगे प्रायिकता के बारे में और गहराई से, और साथ-साथ सप्रतिबंध प्रायिकता क्या होती है, इसका क्या उपयोग है, कैसे इसका गुणन नियम है, ये सब इसके बारे में जान पाएंगे। और उसके बाद उसी पर आधारित संपूर्ण प्रायिकता, वेज थ्योरम और यादृच्छिक चर रैंडम वेरिएबल और इस पर बेस्ड प्रोबेबिलिटी डिस्ट्रीब्यूशन अर्थात प्रायिकता बंटन को हम जान पाएंगे। तो सबसे पहले हम देखते हैं प्रायिकता। प्रायिकता में कुछ शब्द बहुत महत्वपूर्ण होते हैं, जैसे कुल संभावना, घटना, है ना, ये आपने 10वीं क्लास में पढ़ा होगा। ये सब चीजें जब शामिल हो जाती हैं फिर हम एक चीज करते हैं कि प्रायिकता होती क्या है। तो जो हमारे फेवरेबल आउटकम्स हैं, यानी जो हमारे लिए अनुकूल परिणाम हैं, वो न्यूमरेटर में किसके रेस्पेक्ट, कुल परिणाम के रेस्पेक्ट जब हम करते हैं तो हमें प्रायिकता मालूम हो जाती है। यहां तक आपने सब कुछ पढ़ चुके हैं, लेकिन 12वीं में जो स्पेशल आ रहा है वो आ रहा है सप्रतिबंध प्रायिकता। नाम से पता लगता है कि जिसमें प्रतिबंध शामिल है, कोई न कोई कंडीशन शामिल है, इसलिए इसका नाम कंडीशनल प्रोबेबिलिटी हो गया। कंडीशन क्या है? इसमें दो घटनाएं हो रही हैं और उन दो घटनाओं में एक घटना पहले हो चुकी है, उसके बाद दूसरी घटना हो रही है। तो यदि एक घटना हो चुकी हो, उसके बाद दूसरी घटना की अगर हमें प्रायिकता पता करना है तो निश्चित तौर पर पहली घटना का असर दूसरी पर पड़ना है, पड़ना है। इसी को बस नाम दे दिया है कि सप्रतिबंध प्रायिकता, अर्थात यदि ई और एफ किसी भी यादृच्छिक परिणाम, यादृच्छिक परीक्षण आपको पता होगा किसे कहते हैं, जिसका कि हमें परिणाम पहले से पता नहीं हो, कि एक ही प्रतिदर्श समष्टि में संबंधित घटना है, तो उस स्थिति में जब घटना एफ घटित हो चुकी है, अब यह प्रश्न में कैसे पता लगेगा? दो तरीके से, या तो उसमें दे रखा होगा कि यह हो चुका है, या दे रखा होगा कि यह दिया हुआ है। अगर ये ऐसा कुछ भी है, अर्थात वो घटना हमें ये लेना है कि ये हो चुकी है, और उसके बाद इसका जो प्रतीक है वो है ई बटा एफ।
ई बाई एफ, अर्थात जो नीचे होगा वह घटना हो चुकी है और जो न्यूमरेटर में है, अंश में लिख रहा है, उसकी हमें प्रायिकता पता करनी है, उससे निरूपित करते हैं। तो एक छोटी सी चीज, मान लो मुझे, मैंने लिखा ए बटा बी, आप बता सकते हो इसका मतलब है बी घटना पहले से हो चुकी है और हमें निकालना है ए की प्रायिकता, तो यह कहलाता है सप्रतिबंध प्रायिकता। इसका एक बड़ा सिंपल सा सूत्र आप कह सकते हो, तरीका कर सकते हो कि अगर हमें ये निकालना है तो अगर ई और एफ है तो यहां पर हम देखें तो एफ पहले से ही दिया हुआ है और ई की प्रायिकता निकालनी है, तो दोनों का उभयनिष्ठ की प्रायिकता, कॉमन की प्रायिकता, यानी पी ई उभयनिष्ठ एफ, ई कॉमन एफ, और जो हो चुका है उसकी प्रायिकता डिनोमिनेटर में यानी हर में लिख करके जो भी आएगा वो हमें ई की प्रायिकता मालूम हो जाएगी। लेकिन आपको पता है रेशनल नंबर की पहली शर्त कि डिनोमिनेटर यानी हर कभी भी जीरो के बराबर नहीं होना चाहिए, अर्थात पी एफ की प्रायिकता कभी भी शून्य नहीं हो। तो एक छोटा सा देखते हैं कि मान लो मुझे दे रखा है पी ए, पी ए दे रखा है सात बटा तेरह, पी बी दे रखा है मान लो नौ बटा तेरह, और इन दोनों का उभयनिष्ठ की प्रायिकता दे रखी हो मान लो चार बटा तेरह, और मुझे ये पता करना है। कितना आसान होगा, आपके ध्यान में है कि दोनों के उभयनिष्ठ की प्रायिकता बटे में जो हो चुका है, यहां देखें तो बी हो चुका है, तो बी की प्रायिकता हम हर में लिखेंगे और पता कर लेंगे, अर्थात प्रायिकता ऑफ ए बटा बी बराबर हो जाएगा दोनों के उभयनिष्ठ की प्रायिकता, अर्थात चार बटा तेरह बटे में किसकी प्रायिकता लिखेंगे, बी की। बी की प्रायिकता है नौ बटा तेरह, आपको पता है तेरह से तेरह कट जाएगा और इसकी प्रायिकता आ जाएगी चार बटा नौ। अगर हमें मान लो मुझे कहा जाता कि आप निकालो जी बी बटा ए, अर्थात ए घटना पहले से घटित हो चुकी है, हमें बी की प्रायिकता निकालनी है, तो फिर से दोनों का उभयनिष्ठ। अब एक बात बताओ, बी का ए से उभयनिष्ठ निकालें या ए का बी से निकालें, कोई फर्क पड़ेगा क्या? नहीं पड़ेगा ना। अर्थात यहां पर भी हम दोनों का उभयनिष्ठ, वही चार बटा तेरह, लेकिन हर में अंतर आ जाएगा। हर में क्या अंतर आएगा? अब चूँकि ए पहले से घटना हो चुकी है, ए की प्रायिकता सात बटे तेरह है, इसलिए मुझे सात बटा तेरह नीचे लिखना होगा। तेरह से तेरह कटेगा और इस तरह से आ जाएगा मेरा चार बटे सात। अर्थात जो प्रायिकता किसकी? बी की, जबकि ए दिया हुआ है। मेरे पास आ गया चार बटे सात, लेकिन यदि बी दे रखा होगा, ए की निकालनी है, वो आया चार बटे नौ। एक और प्रश्न देखते हैं, आगे चलते हैं। आपकी बुक का क्वेश्चन है ये, उदाहरण, एक परिवार में दो बच्चे हैं, यदि यह ज्ञात हो, अब ध्यान करना, मैंने बताया था ना, ज्ञात हो या दिया हुआ हो, अर्थात ये आपको ये मानना है कि ये घटना पहले हो चुकी है। तो यह ज्ञात हो कि बच्चों में से कम से कम एक बच्चा लड़का है, तो दोनों बच्चों के लड़का होने की प्रायिकता ज्ञात करो। आपको अच्छी तरह से पता है, ये आपने उसमें पढ़ा हुआ है दसवीं क्लास में। पहले हम कुल संभावना पता करते हैं। कुल संभावना में अगर एक परिवार में दो बच्चे हैं, मान लेते हैं कि लड़के को हम बी कहते हैं और लड़की को जी कहते हैं, तो अब आप सोचो कुल, यानी इसको हम अगर प्रतीक में कहते हैं तो प्रायिकता में एस लिखते हैं। क्या-क्या हो सकते हैं आपको पता है क्या? कि मान लो पहले लड़का हो और दूसरा लड़की हो, बीजी, या ऐसा भी तो हो सकता है पहले लड़का हो और दोबारा में भी लड़का हो जाए, या पहले लड़की हो और फिर लड़का हो, या दोनों ही उसके पास लड़की हो। अर्थात जितनी भी कुल संभावनाएँ हैं सबसे पहले आपको वो लिखनी होगी। उसके बाद अब मान लेता हूँ कि मैं ए, ए मैंने ले लिया, वो घटना जो मुझे दी हुई है, तो दिया हुआ क्या है कि बच्चों में से कम से कम एक लड़का हो, तो मैं क्या करूँगा, कम से कम एक लड़का बीजी, यहाँ पर दो हैं तो कोई बात नहीं, कम से कम एक तो है, जी बी बिल्कुल होगा। क्या इसमें जी जी भी होगा? क्या नहीं होगा, क्योंकि शर्त क्या है? हाँ, प्रतिबंध लग रहा है, सब प्रतिबंध है कि कम से कम एक बच्चा लड़का हो। अब मैंने बी मान लिया, बी किसको माना? कि दोनों बच्चों के लड़का होने की प्रायिकता। अब यहाँ से हम प्रश्न में थोड़ा सा स्मार्टनेस भी ला सकते हैं, वो कैसे लाएँगे वो हम बाद में देखेंगे। सबसे पहले बी लिखते हैं। बी में दोनों बच्चों के लड़का होने की, तो दोनों बच्चों के लड़का देखना हमें कुल संभावना में से है, बी बी हो गया, हमें सब प्रतिबंध निकालने के लिए दोनों का उभयनिष्ठ चाहिए। दोनों के उभयनिष्ठ के लिए ए और बी का उभयनिष्ठ, अर्थात ए इंटरसेक्शन बी। आप बता सकते हो क्या ए इंटरसेक्शन बी क्या होगा? बिल्कुल, ए और बी का कॉमन, केवल यही तो होगा कॉमन, अर्थात बी बी, दोनों का कॉमन हो गया। प्रायिकता निकालने के लिए आपने पढ़ा हुआ है कि अनुकूल जो भी संभावित संख्या है बटे कुल संभावित संख्या, अर्थात अब आप एक एक करके निकालते हैं। हमने निकाला ए और बी में उभयनिष्ठ, ए और बी का उभयनिष्ठ है एक, एक तो अनुकूल हो गया, नीचे हर में कुल कितना आएगा? हाँ ये ध्यान में रखना, कुल का मतलब वही टोटल सैंपल स्पेस, कुल संभावित संख्याएँ, अर्थात चार, तो ये हो गया मेरा एक बटा चार। अब चूँकि पहले घटना कौन सी हो चुकी है, जो बच्चों में से कम से कम एक बच्चा हो, अर्थात ए, तो मुझे चाहिए पी ए, और जब पी ए चाहिए तो ए के अनुकूल हुआ तीन और कुल हुए चार। प्रायिकता किसकी निकालनी है मुझे? बी की, अर्थात पी बी बटा ए। अब आप ध्यान से देखो, दोनों का उभयनिष्ठ की प्रायिकता एक बटा चार, ए की प्रायिकता तीन बटा चार, चार से चार कट गया और ये आ गया एक बटा तीन। जैसा मैं आपसे कह रहा था, इसी प्रश्न को अगर मुझे थोड़ा सा स्मार्टनेस से करना हो तो मैं क्या कर सकता हूं? अब आप एक बार को उस पर ध्यान दें। मैं इस जब भी कभी सप्रतिबंध वाला प्रश्न आए तो आपको क्या करना चाहिए, एस तो लिखना ही है क्योंकि बिना एस के तो कुछ संभावना ही नहीं होगी। दूसरा क्या करना, जो आपको ज्ञात हो उसे जरूर लिखना, यानी ए लिखना। बोला सर फिर बचा क्या? बचा ये कि बी लिखना जरूरी नहीं है। आपको क्या करना, जो भी बी की घटना के अनुकूल है उसे ए में से लिखना। अर्थात अगर मैं इसको गोल कर देता तो क्या करता, ए में से जो मेरे कॉमन है तो मैं इसमें से सीधा दोनों में से कॉमन निकालूँगा, लेकिन देखूँगा कहां से, ए में से, ना कि एस में से।
पहली स्मार्टनेस। दूसरी, मुझे क्या ध्यान देना चाहिए, आप एक बार ध्यान से देखो, आपने जब उभयनिष्ठ की प्रायिकता निकाली तब भी नीचे चार लिखा, आपने जब ए की प्रायिकता निकाली तब भी चार लिखा, क्या जरूरत है? अर्थात मैं इस सूत्र को एक नए रूप में भी लिख सकता हूं, क्या कि मुझे अगर बी स्लैश ए चाहिए तो मैं लिख सकता हूं कि मेरे पास जितने उभयनिष्ठ हैं उनकी संख्या बटे कुल संभावित, कुल जो मेरे पास अनुकूल दे रखा है, जो घटना हो चुकी है, दोनों का उभयनिष्ठ और जो घटना पहले हो चुकी है केवल उसके अवयवों की संख्या, उसकी कितने हैं। तो आप देखो जरा, दोनों में उभयनिष्ठ की संख्या टोटल कितनी थी? एक। और हमारे पास अगर हम देखें ए, ए यानी जो घटना पहले हो चुकी है, इसमें कुल कितने हैं? तीन। तो मैं एक बटा तीन कर दूंगा, मुझे तो सारी गणना ही बच गई। ये छोटी छोटी चीजें, लेकिन ये तब समझ में आएगा जब आप इसको ठीक प्रकार से समझ चुके होंगे। तो मैंने क्या किया, यहां जो मैं प्रायिकता निकाल रहा था वो प्रायिकता ना निकालकर उन दोनों के अवयवों की संख्या लिख दी। एक और प्रश्न देखते हैं आप, उसमें और आनंद आएगा। अगला प्रश्न, एक बक्से में दस कार्ड हैं, एक से दस तक पूर्णांक है। मैंने क्या ध्यान दिलाया था, सबसे पहले एस लिखना। ओके, हम क्या करेंगे, सबसे पहले एस लिखते हैं, एक से दस तक हैं तो आप क्या करोगे, एक दो, कुल कितने हुए ये दस। पूर्णांक लिख करके रखे गए, उन्हें अच्छी तरह से मिला दिया गया। इस बक्से से एक कार्ड यादृच्छिक निकाला गया। मैंने एक बार पहले भी ध्यान दिलाया था, ध्यान से समझ लेना, यादृच्छिक का मतलब रैंडमली, अर्थात हमने देख के नहीं निकाला, मुझे नहीं पता कि वो कौन सा कार्ड निकल रहा है। अब जब मैंने यादृच्छिक निकाला तो यदि यह ज्ञात हो, देखो इस शब्द को ध्यान कर लो, प्रश्न में बहुत आसानी से पता लग जाते हैं। ज्ञात हो का मतलब ये तुम्हें पहले से गिवन है, दे रखा है, है ना। तो ज्ञात हो में मैंने ए मान लिया, क्या दे रखा है कि निकाले गए कार्ड पर संख्या तीन से अधिक है। ध्यान करना, तीन से अधिक है, अर्थात चार पांच से लेकर के और दस तक है, ये दे रखा है मुझे। अब अगर ये दे रखा है तो प्रायिकता किसकी चाहिए, इस संख्या के सम होने की। सम संख्या अर्थात जो संख्या दो से भाग हो जाए। मैंने क्या बताया था आपको, यहां पर ए इंटरसेक्शन बी, ए और बी का उभयनिष्ठ निकालना है। अब आप देखो कितना आसान हो जाएगा।
उभयनिष्ठ निकालना है ना, तो इनमें से जो सम संख्या है केवल वो लिखो, क्या जरूरत है मैं बी लिखने की। अब बताओ कौन कौन सा होगा, चार, छह, आठ और दस। ये इन दोनों का कॉमन हो गया। अब यदि आप प्रायिकता से करना चाहते हो, किसी से भी कर सकते हो। प्रायिकता निकालनी है मुझे बी की बटा ए, अर्थात आपको पता है प्रायिकता ऑफ पी ए और बी का उभयनिष्ठ बटे में, चूंकि ए पहले से हो चुका है तो पी ए अर्थात उभयनिष्ठ चार संख्याएं हैं और कुल कितनी है दस, चार बटा दस बटे ए में कुल कितनी बची, हाँ दस में से तीन गई हैं, सात बची हैं, ध्यान करना, सात बटा दस, दस से दस कट गया, ये बराबर में आ गया चार बटे सात। ये तो रहा प्रायिकता विधि से। अगर मैं इसी को एन वाली विधि से करता तो क्या करता, पी बी बटा A, B upon A, N, ध्यान करना लेकिन यहां मैं लिख रहा हूं अब एन, ए और बी का उभयनिष्ठ बटे एन ए, पी हटाया। अच्छा पी क्यों हटाया मैंने, केवल इस कारण से कि यहां भी अपॉन में टोटल सैंपल स्पेस, यहां भी अपॉन में टोटल सैंपल, हमेशा सेम आना है, तो क्यों घसीटना, वो काट दिया, अर्थात ये हुआ मेरा सीधा चार बटे सात। कैसा लगा? आगे चलें, गुड। प्रायिकता के कुछ गुणन नियम है। अब सुनने में लगता है पता नहीं जाने कौन से नियम आ गए, कोई नियम नहीं है। इसमें छोटी सी चीज हम देखते हैं, पी ए स्लैश बी यानी P A intersection B upon P B, यही है ना। अब एक छोटी सी बात समझो, अगर मुझे ये निकालना, आपने प्रायिकता में ग्यारहवीं क्लास में पढ़ा होगा, इंटरसेक्शन का मतलब है बोथ, ए भी घटना हो रही है और बी भी हो रही है, हमें दोनों चाहिए। और अगर यूनियन होता है तो और, और यानी या तो ए या बी। तो अगर मुझे पी ए इंटरसेक्शन बी चाहिए, मुझे पी ए इंटरसेक्शन बी चाहिए, तो मैं क्या करूंगा, इसको इधर गुणा करूंगा कि नहीं करूंगा, अर्थात मैंने कर दिया P A upon B into P B. इसको मैंने, अच्छा एक चीज और देखते हैं, मान लो मैंने निकाला होता बी बटा ए, आप देखो, ऊपर तो मेरा अभी भी यही आता ए इंटरसेक्शन बी, और नीचे क्या आता, लेकिन अब नीचे आता पी ए, अर्थात अभी भी अगर मैं इंटरसेक्शन निकालूं, जो ऊपर निकालूं वो तो सेम हो गया, अर्थात पी ए इंटरसेक्शन बी अगर मैं निकालूँगा तो वो हो जाएगा P A into P B slash A. आप देखो ये भी इंटरसेक्शन, ये भी इंटरसेक्शन, अर्थात जब भी हमें दोनों की प्रायिकता चाहिए तो जो दे रखा है वो जो पहले से घटना घटित हो चुकी है वो किससे गुणा होगा, उससे गुणा होगा जो इस प्रतिबंध के साथ प्रायिकता निकाली है, उन दोनों के गुणा के बराबर होगा। अब ये समझ में आ जाएगा कि माना कि ई तथा एफ किसी परीक्षण के प्रतिदर्श समष्टि से संबंधित दो घटनाएँ हैं, तो ई इंटरसेक्शन एफ क्या होगा, पीई। पीई क्यों किया, क्योंकि ई दे रखा है, यह ध्यान में रखना है। अगर कोई अकेली प्रायिकता है अर्थात ये घटना पहले से हो चुकी है, तो पीई गुणा पी एफ स्लैश ई, और अगर हमने पी एफ गुणा कर रहे हैं इसका मतलब एफ पहले हो चुकी है, तो पी एफ गुणा पी ई बटा एफ करेंगे और इन दोनों का मान बराबर होगा किसके, ई स्लैश एफ के। यदि ई तथा एफ और जी भी आ जाए, अब देखो यहाँ एक और स्टेप आगे बढ़ गए, मान लो एक और हो जाए, कोई चिंता की बात नहीं है, हम दो को मान करके एक की निकालेंगे। कैसे, अगर मुझे इन तीनों में कॉमन चाहिए तो हमने क्या किया, एक ले लिया पीई। पीई लेने के बाद हमने क्या किया, यहां पर पीएफ निकालना है स्लैश ई और जी निकाला इनका इंटरसेक्शन के साथ, अर्थात दो हो तीन हो कॉमन, हम इनको बहुत आसानी से कर सकते हैं। एक प्रश्न देख करके इसको और स्पष्ट करते हैं। एक कलश में दस काली और पांच सफेद गेंद हैं, दो गेंद एक के बाद एक निकाली जाती हैं, पहली गेंद दूसरे के निकालने से पहले वापस नहीं रखी जाती, यह ध्यान में रखना है। दो शर्तें हो सकती हैं, एक ये विद रिप्लेसमेंट, एक होता है विदाउट रिप्लेसमेंट। यहां जब दूसरी निकाल रहे हैं तो पहली हम नहीं डाल रहे, अगर हमने पहली डाल दी होती तब तो दूसरे वाले के लिए कोई शर्त ही नहीं बचती, कोई प्रतिबंध ही नहीं होता। प्रतिबंध ही तब हुआ जब वो पहले वाली बॉल वापस नहीं रखी गई। मान लीजिए कि कलश में प्रत्येक गेंद का निकालना समसंभाव्य है तो दोनों काले गेंद निकलनी है। अब ध्यान करना, दोनों काली गेंद निकलनी है। दस काली गेंद है, पाँच सफ़ेद गेंद है। तो पी काली गेंद, मैं पी वन कर देता हूँ, अर्थात पहले काली गेंद निकलने की प्रायिकता। अब ध्यान क्या देना है, दस काली है, अनुकूल दस है, कुल पंद्रह है, तो ये हो गया दस बटा पंद्रह। लेकिन प्रतिबंध लग गया कि एक काली निकल गई है तो बची कितनी काली? नौ। बिल्कुल ठीक कहा। तो इसका मतलब अब जो मुझे B2 निकालनी है, अर्थात दूसरी ब्लैक निकालनी है, वो तब निकालनी है जबकि पहली काली बॉल आ चुकी है। अगर एक काली निकल गई तब इसके दूसरे काली की प्रायिकता, तो चूँकि एक निकल गई तो कुल बची काली नौ, और कुल बॉल पंद्रह थी तो बची चौदह। दोनों काली हों, यहाँ जो अभी आपने गुणन नियम पढ़ा था वो बिल्कुल शामिल हो जाएगा, अर्थात B1 intersection B2। फिर ध्यान कर लेना, इंटरसेक्शन का मतलब दोनों काली, एक काली नहीं दोनों काली, तो इन दोनों का मल्टीप्लिकेशन अर्थात दस बटे पंद्रह गुणा नौ बटे चौदह, आपके पास आसानी से ये पता लग जाएगा कि दोनों के काली होने की प्रायिकता कितनी है। अब बहुत आसान गणित हो गई, तीन तिया नौ, तीन पंजे पंद्रह, पांच दूनी दस, दो सत्ते चौदह, कितना आ गया? बिल्कुल ठीक, तीन बटा सात। है ना आसान? और अब इसका उपयोग कहाँ होगा? आगे के में, जहाँ हम आगे और अंदर चलेंगे। ध्यान आया होगा, इसका जरूर रिवीजन कर लें जिससे कि आगे का टॉपिक आपको आसान हो जाए। धन्यवाद।